हेलो, इस वीडियो में हम concatenate function के बारे में जानेंगे। तो concatenate function में हम दो या दो से अधिक सेल की वैल्यूज़ को इकट्ठा करके एक सेल में डाल सकते हैं। ये हमारे पास डेटा है जिसमें कि यहाँ पे लिखा हुआ है first name, last name, row number. अब ये जो यहाँ पे डेटा लिखा हुआ है, इस डेटा को हम concatenate function के ज़रिए यहाँ पे इकट्ठा करेंगे। जैसे ये बॉबी कुमार और इसके बाद 201 है, इसको यहाँ पे इकट्ठा करेंगे। तो इकट्ठा करने के लिए हम यहाँ पे concatenate function का यूज़ करेंगे। तो concatenate function का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे इक्वल टू चिन्ह लगाएंगे। इक्वल टू लगाने के बाद हम यहाँ पे concatenate लिखेंगे। ये देखो यहाँ पे concatenate, तो ये concatenate ये नीचे आ जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे, ये डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आ जाएगा टेक्स्ट वन, इसके बाद टेक्स्ट टू, और इसके बाद जितने भी आगे टेक्स्ट हैं इनको हम जोड़ना चाहते हैं। जैसे ये हमारा टेक्स्ट वन है, ये टेक्स्ट टू है, ये टेक्स्ट थ्री है, तो इनको हम यहाँ पे concatenate करना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे टेक्स्ट वन पे, ये वो भी यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। ए थ्री के बाद यहाँ पे कोमा दिया गया है, कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे टेक्स्ट टू, तो टेक्स्ट टू हमारे पास ये है, इसको भी हमने इकट्ठा करना है। तो ये यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो सेल नेम आ जाएगा बी थ्री, ये बी थ्री सेल नेम है। इसके बाद और हमने ये भी इकट्ठा करना है 201, तो हम कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद तो यहाँ पे क्लिक करेंगे इस सेल के ऊपर, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की। ब्रैकेट बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये बॉबी कुमार और ये 201 यहाँ पे इकट्ठा होके यहाँ पे आ जाएगा। तो ये concatenate function के ज़रिए हम इसको इकट्ठा कर सकते हैं। तो अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो बॉबी कुमार और इसके बाद यहाँ पे 201 लिखा हुआ है, यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे स्पेस आए, तो स्पेस को करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ए थ्री कोमा, इसके बाद यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट करेंगे। डबल कोट स्टार्ट करने के बाद स्पेस देंगे, ये स्पेस दिया। स्पेस देने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे।
बंद करने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे फिर ये बी थ्री है, इसके बाद कोमा है, इसके बाद हम यहाँ पे डबल कोट को स्टार्ट करेंगे। डबल कोट को स्टार्ट करने के बाद स्पेस देंगे। स्पेस देने के बाद फिर डबल कोट कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद ये सी थ्री और इसके बाद ब्रैकेट बंद है। इसके बाद हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एंटर प्रेस किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये बॉबी कुमार और 201 यहाँ पे ये स्पेस, ये देखो बॉबी के बाद स्पेस है, कुमार के बाद यहाँ पे स्पेस है। तो इस तरह से हम यहाँ पे स्पेस लगा सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि बॉबी के बाद यहाँ पे हाइफन आए, कुमार के बाद इसके बाद यहाँ पे हाइफन आए, तो हाइफन लगाने के लिए हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद जहाँ पे ये स्पेस है, यहाँ पे स्पेस है, तो स्पेस क्या है, एक टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट को यहाँ पे डबल कोट में लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये डबल कोट के बीच में यहाँ पे हाइफन लगाएंगे। ये हाइफन लगाया, इसके बाद यहाँ पे हाइफन लगाएंगे तो ये बॉबी कुमार इनके बीच में हाइफन आए, तो ये फिर हाइफन लगाएंगे। ये हाइफन लगाया, हाइफन लगाने के बाद हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जितने भी हैं यहाँ पे बॉबी, इसके बाद हाइफन, कुमार हाइफन, इसके बाद 201। तो इस तरह से अगर हम यहाँ पे हाइफन लगाना चाहते हैं तो हाइफन लगा सकते हैं, अगर स्पेस देना है तो स्पेस दे सकते हैं। तो ये सभी के लिए हमने अप्लाई करना है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे ये ड्रैग करेंगे। तो ये देखो ये सभी के लिए यहाँ पे अप्लाई हो गया। इसके बाद अगर हम ये सेल को जोड़ने का काम अगर ये concatenate फंक्शन के ज़रिए नहीं करना चाहते हैं तो ये काम हम एम्परसेंड सिंबल के द्वारा भी कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इक्वल टू साइन ये लिखेंगे। लिखने के बाद अब किसको हमने इकट्ठा करना है, इस सेल को। ये देखो यहाँ पे इस सेल की वैल्यू पे क्लिक किया, ये यहाँ पे सेल नेम आ जाएगा ए थ्री। ए थ्री के बाद हम यहाँ पे एम्परसेंड सिंबल यूज़ करेंगे। यहाँ पे एम्परसेंड सिंबल ये लिखा। लिखने के बाद अब कौन सी हमने वैल्यू यहाँ पे इकट्ठी करनी है, इस वैल्यू को इकट्ठा करना है। यहाँ पे क्लिक किया, ये वैल्यू नेम यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री, ये सेल नेम यहाँ पे आ गया है। इसके बाद फिर एम्परसेंड सिंबल यूज़ करेंगे, ये यूज़ किया। करने के बाद इस वैल्यू को इकट्ठा करना है, सी थ्री नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा बॉबी कुमार 201। ये देखो यहाँ पे एंटर प्रेस किया तो ये बॉबी कुमार 201 यहाँ पे आ गया।
तो इस तरह से हम एम्प्रेसेंट सिंबल के ज़रिए भी इसको यहाँ पे इकट्ठा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम यहाँ पे इसको ड्रैग करेंगे, ये देखो सभी के लिए यहाँ पे ये आ गया बन के। अगर हम यहाँ पे स्पेस देना चाहते हैं तो स्पेस देने के लिए फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ऊपर डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे स्पेस देना चाहते हैं, जैसे ये बॉबी कुमार, बॉबी इसके बाद स्पेस, कुमार इसके बाद स्पेस, तो यहाँ पे ये स्पेस देना चाहते हैं। तो स्पेस देने के लिए हम यहाँ पे ए थ्री, इसके बाद एम्प्रेसेंट सिंबल, इसके बाद यहाँ पे ये डबल कोट स्टार्ट किया। स्टार्ट करने के बाद हम यहाँ पे स्पेस लगाएंगे। ये स्पेस जो है एक टेक्स्ट है, तो यहाँ पे स्पेस दिया। स्पेस देने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे। डबल कोट को बंद करने के बाद फिर यहाँ पे एम्प्रेसेंट सिंबल यूज़ करेंगे। ये एम्प्रेसेंट सिंबल यूज़ किया। एम्प्रेसेंट सिंबल यूज़ करने के बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है तो यहाँ पे हम डबल कोट स्टार्ट करेंगे। ये डबल कोट स्टार्ट किया, फिर स्पेस दिया, फिर डबल कोट, फिर यहाँ पे एम्प्रेसेंट सिंबल लगाएंगे। ये एम्प्रेसेंट सिंबल लगाया। एम्प्रेसेंट सिंबल लगाने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एंटर प्रेस किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो बॉबी, इसके बाद यहाँ पे स्पेस आ गया, कुमार, इसके बाद यहाँ पे स्पेस आ गया। तो इस तरह से हम ये यहाँ पे स्पेस दे सकते हैं। अगर सभी के लिए ये नीचे जितने भी दिए हुए हैं इनको भी स्पेस चाहिए तो हम यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे ड्रैग करेंगे। तो ये ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद अब देखो ये जितने भी है सुरेश स्पेस सिंह, तो इसके बीच में ये सभी के बीच में ये स्पेस आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे concatenate फंक्शन के जरिए और एम्प्रेसेंट सिंबल के जरिए सेल्स की वैल्यू को इकट्ठा कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो बॉबी कुमार है इनको concatenate से अपर केस में किया जाए, लोअर केस में किया जाए और प्रॉपर केस में किया जाए, तो इसको करने के लिए हम ये शीट नंबर वन यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे हमारे पास ये फर्स्ट नेम दिया गया है, ये लास्ट नेम दिया गया है। अगर हम इनको अपर केस में लिखना चाहते हैं तो हम concatenate फंक्शन के जरिए यहाँ पे अपर केस में लिख सकते हैं, लोअर केस में लिख सकते हैं, प्रॉपर केस में लिख सकते हैं। तो इसको हम यहाँ पे समझेंगे। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू साइन ये यूज़ करेंगे। यूज़ करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे अपर। ये देखो अपर, यहाँ पे अपर आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद इसके बाद concatenate इस फंक्शन को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे concatenate, यहाँ पे डबल क्लिक किया।
डबल क्लिक करने के बाद अब किस वैल्यू को अपर केस में करना है, तो ये फर्स्ट वाली इसको करना है, तो ए टू यहाँ पे आ जाएगा। ए टू आने के बाद कोमा लगाएंगे, ये बॉबी कुमार इसमें स्पेस देना है, तो स्पेस देने के लिए हमने पहले भी किया कि यहाँ पे डबल कोट को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद स्पेस जो है एक टेक्स्ट है, तो यहाँ पे हम डबल कोट में इसको लिखेंगे, स्पेस दिया है। इसके बाद स्पेस देने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे आगे किसको करना है, जैसे ये बी टू इसको करना है, तो यहाँ पे बी टू लिखा। बी टू लिखने के बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे। ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे, तो ये देखो ये जितना भी है यहाँ पे बॉबी कुमार, ये दो सेल की ये वैल्यू जो है यहाँ पे इकट्ठी होके यहाँ पे अपर केस में आ गई। तो इस तरह से हम concatenate फंक्शन का यूज़ करके वैल्यूज़ को अपर केस में कर सकते हैं। अब इसी तरह हम इसको लोअर केस में करना चाहते हैं, तो लोअर केस में करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू साइन यूज़ करेंगे। इक्वल टू साइन यूज़ करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे लोअर, ये लोअर ये आ जाएगा। तो यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद इसके बीच में अब यहाँ पे concatenate ये फंक्शन यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे concatenate यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे किस वैल्यू को हमने लोअर केस में करना है, तो ये फर्स्ट इस सेल की वैल्यू को concatenate करना है। यहाँ पे क्लिक किया, ए टू, ये ए टू यहाँ पे आ गया। इसके बाद कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद इसके बीच में स्पेस देना है बॉबी कुमार, तो यहाँ पे एक स्पेस देने के लिए हम क्या करेंगे, डबल कोट को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद स्पेस देंगे। स्पेस देने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद अब दूसरी जो वैल्यू है ये बी टू ये है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये बी टू सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे तो ये देखो बॉबी कुमार आ जाएगा। और ये जो बॉबी कुमार यहाँ पे आया हुआ है ये सारा लोअर केस में है। तो इस तरह से हम यहाँ पे लोअर केस में भी कर सकते हैं concatenate फंक्शन के जरिए। इसके बाद आगे है प्रॉपर केस। अगर हम ये दो वैल्यूज़ हैं इनको यहाँ पे प्रॉपर केस में करेंगे concatenate फंक्शन के जरिए, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू साइन यूज़ करेंगे। इक्वल टू साइन यूज़ करने के बाद यहाँ पे प्रॉपर ये लिखेंगे, ये प्रॉपर यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे प्रॉपर पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसके बीच में concatenate फंक्शन का यूज़ करेंगे, तो ये यहाँ पे concatenate ये लिखा।
ये CONCATENATE यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे किसको हमने यहाँ पे इकट्ठा करना है, इस वैल्यू को इकट्ठा करना है ए टू। तो यहाँ पे ए टू सेल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ए टू आ जाएगा। इसके बाद कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद फिर यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट करेंगे। ये डबल कोट स्टार्ट किया, फिर यहाँ पे स्पेस दिया। स्पेस देने के बाद डबल कोट को बंद किया। बंद करने के बाद फिर हम यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद अब किस वैल्यू को यहाँ पे इकट्ठा करना है, तो यहाँ पे इस सेल वाली वैल्यू को हमने इकट्ठा करना है। ये बी टू यहाँ पे क्लिक किया तो ये बी टू आ जाएगा। बी टू आने के बाद हम इसको ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक किया तो ये देखो ये जो यहाँ पे CONCATENATE होके आएगा ये प्रॉपर केस में आएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे अपर केस, लोअर केस और प्रॉपर केस में कर सकते हैं। अगर हम इन सभी को अब करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इन सभी को सेलेक्ट करेंगे। ये देखो ये सारे हमने ये ऊपर वाले सेलेक्ट किए। इसके बाद इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया सारा, तो ये देखो यहाँ पे सी कॉलम वाला डेटा यहाँ पे सारा अपर केस में आ गया, डी कॉलम वाला डेटा यहाँ पे सारा लोअर केस में आ गया और ई कॉलम वाला डेटा यहाँ पे सारा प्रॉपर केस में आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे CONCATENATE फंक्शन का यूज़ करके डेटा को अपर केस में कर सकते हैं, लोअर केस में कर सकते हैं और प्रॉपर केस में कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने CONCATENATE फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।